Hello guys, welcome back to this channel. So friends, finally Redmi Note 13 Pro series Indian market में लॉन्च होने वाली है बिकॉज फ्रेंड्स ये smartphone already Indian BIS certification को क्लियर कर चुके हैं। एंड आज के इस वीडियो में हम basically Redmi Note 13 Pro Plus smartphone के कंफर्म स्पेसिफिकेशन के अलावा स्मार्टफोन के इंडिया पे आपको क्या प्राइस देखने को मिलेगी और स्मार्टफोन कब लॉन्च होने वाला है इस पर बात करेंगे। और फ्रेंड्स काफ़ी लोगों के कॉमेंट्स थे कि स्मार्टफोन में आपको मदरबोर्ड इश्यूज देखने को मिलेंगे नहीं, तो इस पर भी बात करने वाले हैं। सो वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोस पाते रहने के लिए। सबसे पहले friends Redmi Note 13 Pro Plus smartphone आपको तीन कलर वेरिएंट्स के साथ देखने को मिलेगा और स्मार्टफोन के black and white colour option के साथ फ्रंट और बैक दोनों साइड पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन दी जाएगी। सो नो डाउट यहाँ पर आपको बिल्ड क्वालिटी काफी सॉलिड मिलने वाली है। लेकिन फ्रेंड्स इस स्मार्टफोन में थर्ड वेरिएंट आपको लेदर टेक्सचर के साथ देखने को मिलेगा जिसका in hand feel literally crazy होने वाला है। Even guys Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में एल्यूमिनियम फ्रेम भी दिया गया है, तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको इन हैंड फील काफी सॉलिड मिलने वाला है। और Redmi Note 13 Pro Plus smartphone 9 mm thickness and 204 gram weight के साथ आता है। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इस स्मार्टफोन में फ्रेंड्स IP68 rating भी दी गई है। सो ये स्मार्टफोन फुल्ली वाटर रेजिस्टेंट भी रहता है। एंड अब दोस्तों फीचर्स के बारे में बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में गाइस इस बार 6.67 इंचेस का एक टिपिकल साइज वाला कर्व्ड एमोलेड पैनल दिया गया है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बेजल चिन का साइज भी लिटरली काफी कम देखने को मिलेगा। और स्मार्टफोन में TCL C7 12 bit panel दिया गया है और 12 बिट जिनको नहीं पता बता दूं स्मार्टफोन में 68 बिलियन कलर्स का सपोर्ट देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर 1.5 का रेजोल्यूशन भी दिया गया है और HDR10+ का सपोर्ट भी आता है। तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले क्वालिटी बिल्कुल टॉप नॉच देखने को मिलेगी। बाकी 120 हर्ट्ज की higher screen refresh rate, 1920 hertz PWM dimming का सपोर्ट भी मिल जाता है। और स्मार्टफोन में गाइज इस बार आपको अप टू 1800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। तो आउटडोर कंडीशन में स्मार्टफोन की विजिबिलिटी इंसेन होने वाली है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज स्मार्टफोन में इस बार अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है। सेकंड दोस्तों परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में इस बार आपको MediaTek की तरफ से Dimensity 7200 अल्ट्रा चिपसेट देखने को मिलेगा। और ये चिपसेट गाइस 4 nm fabrication पर बेस्ड है, तो यहाँ पर आपको डेफिनेटली बैटरी ड्रेन काफी कम देखने को मिलेगा। लेकिन फ्रेंड्स ये चिपसेट MediaTek Dimensity 7200 का ये एक अपग्रेडेड वर्जन है, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के अंदर भी काफी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। और इस चिपसेट के बेंचमार्क स्कोर की बात करें तो ये टॉप वेरिएंट के अंदर हमें ऑलमोस्ट 8 लाख तक देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप हेवी गेमिंग इजीली कर पाओगे। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पर LPDDR5 RAM और UFS 3.1 स्टोरेज का सपोर्ट भी दिया गया है जो कि फ्लैगशिप स्टोरेज है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको टॉप वेरिएंट के अंदर twelve G B RAM two fifty six G B storage भी देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स इस स्मार्टफोन में आप मेमोरी को एक्सपेंड नहीं कर पाओगे। बाकी Redmi Note 13 Pro Plus smartphone out of the box Android 13 पर आने वाला है, जहां पर आपको MIUI 14 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और स्मार्टफोन में 2 ईयर के मेजर OS अपडेट्स भी आने वाले हैं। बट I guess smartphone में फ्रेंड्स आपको नेक्स्ट अपडेट के अंदर हाइपर OS का सपोर्ट देखने को मिलेगा।
जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस बढ़िया देखने को मिल सकता है। और दोस्तों कैमरास के बारे में बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में इस बार कैमरा के अंदर कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं किया जाएगा, बिकॉज स्मार्टफोन में अगेन आपको 200 प्लस 8 प्लस 2 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलने वाला है। और यहाँ पर सेंसर भी अगेन आपको सैमसंग आईसोसेल एच पी थ्री देखने को मिलेगा, जो कि ओ I S के साथ आने वाला है। बट फ्रेंड्स यहाँ पर इमेज प्रोसेसिंग में इंप्रूवमेंट किया जाएगा, तो कैमरा क्वालिटी यहाँ पर आप बढ़िया एक्सपेक्ट कर सकते हो। बाकी स्मार्टफोन की रियर कैमरा से आप फोर के थर्टी एफ पी एस तक ही मैक्स वीडियो शूट कर पाओगे। यहीं पे अगर फ्रंट साइड सेल्फी की बात करें तो इस स्मार्टफोन में अगेन 16 मेगापिक्सल का typical centre punch hole selfie camera दिया गया है और स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरा से आप फुल एच डी सिक्सटी एफ तक मैक्स वीडियो शूट कर पाओगे। लास्ट में बात करें स्मार्टफोन की बैटरी लाइफ और चार्जिंग कैपेसिटी के बारे में, तो यहाँ पर फ्रेंड्स 4880 एम एच की मैसिव बैटरी दी गई है। टिपिकली यहाँ पर आपको 5000 एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर friends battery backup no doubt काफी बढ़िया होने वाला है और स्मार्टफोन में फ्रेंड्स आपको एक दिन का बैटरी बैकअप इजीली देखने को मिल जाएगा। बट इससे भी इंटरेस्टिंग बात यह है कि स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए आपको 120 वोल्ट की वायर्ड फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा, जिससे स्मार्टफोन को आप अराउंड 25 मिनट्स में फुल चार्ज कर पाओगे, जो कि फ्रेंड्स काफी इंसेन चार्जिंग स्पीड रहती है। तो यहाँ पर आपको बैटरी डिपार्टमेंट में कोई भी इश्यूज देखने को नहीं मिलेंगे। बाकी कुछ अदर डिटेल्स के बारे में बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone में डुअल स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं और यहाँ पर ऑफकोर्स आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। बाकी आयर ब्लास्टर एक्स एक्सिस मोटर का सपोर्ट भी दिया गया है, तो हैप्टिक्स भी काफी सॉलिड रहते हैं। और स्मार्टफोन में N F C Widevine L one का सपोर्ट आता है, ब्लूटूथ वर्जन 5.3 वाईफाई 6 भी दिया गया है, तो कनेक्टिविटी भी आपको सॉर्ट आउट देखने को मिलेगी। And finally guys main point launching and price के बारे में बात करें तो Redmi Note 13 Pro Plus smartphone guys इस बार आपको twenty eight thousand triple nine rupees तक देखने को मिलने वाला है, जहां पर फ्रेंड्स स्मार्टफोन का बेस वेरिएंट इस बार आपको eight G B RAM two fifty six G B storage के साथ देखने को मिलेगा, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पर आपको स्टोरेज काफी बढ़िया देखने को मिल जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स Redmi Note 13 सीरीज के स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में हमें नेक्स्ट मंथ दिसंबर में मिलने वाले हैं और ये स्मार्टफोन गाइज लीक्स और रूमर्स के अकॉर्डिंग इंडियन मार्केट में हमें मिड दिसंबर तक देखने को मिलेंगे। और गाइज अब बात करते हैं स्मार्टफोन में मदरबोर्ड के इशू आएंगे या नहीं, तो फ्रेंड्स इसके बारे में बता दूं कि पिछले बार हमें Redmi Note 10 सीरीज के स्मार्टफोन के अंदर ये इश्यूज देखने को मिले थे, जो कि फ्रेंड्स काफी ओल्ड स्मार्टफोन हो चुके हैं। बट फ्रेंड्स ये एक टेक्निकल इशू है जो कि फ्रेंड्स हमें सभी स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलेगा। बट इसे फ्रेंड्स आप अदर ब्रांड से भी कंपेयर करोगे लाइक वन प्लस, सैमसंग, एप्पल से भी, तो यहाँ पर भी फ्रेंड्स आपको टेक्निकल इश्यूज देखने को मिलते हैं। लाइक फ्रेंड्स आपको वन प्लस, सैमसंग स्मार्टफोन के अंदर ग्रीन लाइन इश्यूज देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक टेक्निकल इशू है, और एप्पल के अंदर तो एक बार से ग्रीन स्क्रीन का इशू भी देखने को मिला था। तो नो डाउट आपको सभी ब्रांड्स के अंदर टेक्निकल इश्यूज देखने को मिलते हैं। तो आई थिंक फ्रेंड्स आपको वरी नहीं करना चाहिए, बिकॉज आई गेस सभी स्मार्टफोन में ये इश्यूज नहीं आने वाले हैं। सो, फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। सो, अगर वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोस पाते रहने के लिए।